Hello everyone, कैसे हो बच्चों? Welcome back to the channel. मैं हूं SAURABH DAHIVADKAR, आपका और सिर्फ आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर। आज वापस से मैट्राइसेस के ऊपर लेक्चर कंडक्ट कर रहे होंगे हम, because पहला लेक्चर हुआ था बोर्ड्स के क्वेश्चन बैंक के रिलेटेड, राइट। सेकेंड लेक्चर, हाँ बिल्कुल बहुत लोगों ने प्यार दिया, shortcut methods to solve the matrices, right. और आज हम लोग कर रहे होंगे सीईटी। देखो कितना प्रॉपरली हम लोग जा रहे हैं, पहले बोर्ड्स, फिर शॉर्टकट, फिर सीईटी के क्वेश्चन, मतलब बिल्कुल चैप्टर का फुल प्रूफ पैकेज आपको मिल रहा होगा, राइट। तो चलिए मैट्राइसेस के CET related MHCET Maharashtra CET का जो क्वेश्चंस है, जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस है और जो भी क्वेश्चन बैंक जो हम लोग ने प्रोवाइड कर दिया है, नहीं मिला आपको? हाँ नहीं मिला है तो नीचे कमेंट, नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको WhatsApp group and Telegram channel का लिंक मिलेगा, फटाफट जाइए उसके साथ जुड़ जाइए। ट्वेल्थ के लिए अलग ग्रुप है, इंजीनियरिंग के लिए अलग ग्रुप है, आप सब लोग ट्वेल्थ वाला ग्रुप ज्वाइन कीजिए ताकि वहां पे आपको सारे चैप्टर्स का hand written question bank absolutely free of cost में मिलने वाला है। चलिए शुरुआत करेंगे ऑब्वियसली आपके लाइक के साथ, फटाफट से लाइक ठोक दो, लेक्चर गारंटी है यार, बहुत मजेदार होने वाला है, राइट। एंड अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, कॉलेज वाला होने दो, क्लास वाला होने दो, कट्टे वाला होने दो, जिधर गप्पा मारने का फ्रेंड्स होने दो, कोई भी होने दो, सबके साथ ज़रूर शेयर करना एंड उन्हें भी कहिए और आप भी करिए फटाफट से सब्सक्राइब, राइट। तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं इस बारे में थोड़ा जिक्र कर देते हैं आपके लिए, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। मैट्राइसेस, मैट्राइसेस का पहला सेशन जो मैंने बताया आपको, ऑब्वियसली बोर्ड्स के related, second session shortcut tricks, third session जो होने वाला है आज का वो रहेगा सीईटी रिलेटेड, राइट। इसके बाद मेरा चैप्टर होगा डेरिवेटिव्स। काफी लोगों को इसमें डाउट होता है तो जनाब इसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे, ऑब्वियसली इसके भी शॉर्टकट्स मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ फटाफट, राइट। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है आपके स्क्रीन के ऊपर, ये रहा। If A is square matrix, है ना, A is a square matrix such that A square is equal to A, then I minus A cube plus I is equal to what? Okay, in terms of A answer उन्होंने पूछा है, in terms of identity उन्होंने आंसर बोला गया है, तो दोनों में से कुछ तो ये जवाब हो सकता है, एक तो A के फॉर्म में आंसर होगा या फिर I और A के रिलेशन में आंसर होगा, ठीक है, नो प्रॉब्लम। पहले क्या दिया है, A square is equal to A उन्होंने दे दिया है, A square is equal to A उन्होंने दे दिया है, then I minus A का क्यूब, हाँ बड़े ध्यान से सॉल्व करेंगे आप, प्लीज कॉन्सेंट्रेट।
आई माइनस ए का क्यूब प्लस ए उन्होंने पूछा गया है। तो क्या कर रहे होंगे हम, आई माइनस ए, ठीक है जी, next one I minus A cube है ना, तो तीन बार लिखूंगा। सपोज मेरे पास है एक्स क्यूब, तो मैं कैसे लिखता हूँ, x into x into x, वैसे ही ये क्यूब को भी लिखा जा रहा है। तो आई माइनस ए यहाँ पे करवा दिया, प्लस ए यहाँ पे मैंने करवा दिया। ओके, पहले जो दो ब्रैकेट्स है, ये जो दो ब्रैकेट्स आपको नजर आ रहे हैं, इनको हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे होंगे, फिर थर्ड ब्रैकेट के साथ करेंगे, है ना, तीनों एट ए टाइम नहीं कर सकते पहले। हाँ बिल्कुल भी, बिल्कुल भी उसको मल्टीप्लाई कर रहे होंगे। क्या मिलेगा multiplication, please tell me. Obviously that will gives you I square minus I A, ठीक है जी, माइनस ए आई। देखो ये सीक्वेंस चेंज नहीं होना चाहिए, आपको जैसे पता है मैट्राइसेस में A into B, B into A फर्क पड़ता है, कभी कभी सेम आता है, कभी कभी फर्क पड़ता है, तो सीक्वेंस हमें चेंज नहीं करना है, right. And next one finally plus A square जो उन्होंने यहाँ पे अपने को प्रोवाइड कर दिया है। लास्ट वाला आई माइनस ए का ब्रैकेट जैसे वैसे, और ये जो पत्थर दिल है प्लस ए उसको वैसे ही रखा मैंने, राइट है जी। चलिए अब बताइए आई इंटू ए और A into I obvious thing है, कोई भी Matrix को मैं आइडेंटिटी Matrix से मल्टीप्लाई कर दूं तो ऑब्वियसली वो Matrix ए ही बनता है। हाँ जी बिल्कुल सही पकड़े हो, बिल्कुल सही पकड़े हो। तो ये होगा minus A minus A plus A square. ओए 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 मजा आ गई, मजा आ गई, देखो तो सही आंसर, अभी मजा आएगा। देखो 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 जम्बूरी खेल देखो, माइनस ए माइनस ए कितना होता है जी, माइनस ए माइनस ए, हाँ ऑब्वियसली माइनस टू ए, और ए स्क्वायर के जगह पे मैं ए डाल सकता हूँ क्योंकि क्वेश्चन में ही दिया गया है A square is equal to A, समझ रहे हो। तो यहाँ पे माइनस टू ए होगा प्लस ए होगा। ओए कृपा हो गई बाबा जी, कृपा हो गई, देखो तो सही, देखो देखो देखो, यहाँ पे होगा I square two minus two A plus A मतलब माइनस ए हो जाएगा, माइनस ए हो जाएगा, और आई स्क्वायर मतलब आइडेंटिटी का स्क्वायर में करूँ तो वो आई ही बन जाता है। ये तो प्रॉपर्टी है यार, ये तो प्रॉपर्टी है। तो आई माइनस ए यहाँ पे हुआ, ये भी आई माइनस ए हो गया, प्लस ए हो गई जी। Any doubt, any confusion? Come on everyone, everyone in the comment section, any doubt, any confusion बच्चों? परफेक्ट यार, परफेक्ट। चलो इसको भी वापस से मल्टीप्लाई कर रहे होंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा मुझे, मुझे मिलेगा ऑब्वियस थिंग है I minus A plus A, ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि I minus A I minus A, answer तो आई माइनस ए ही आ रहा है। देखो ना, इनको मल्टीप्लाई करके मेरा आंसर क्या आया, आई माइनस ए ही तो आया जनाब। Are you getting my point? तो सीधी बात, नो बकवास, यहाँ पे ए ए कट गया, आंसर आ गया आई। सीधी बात, यहाँ पे ऑप्शन ए को बिल्कुल खुशी खुशी टिक कर देने का, मचाने का, राइट है जी। चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे आपके स्क्रीन के ऊपर, ये रहा।
ओहो हो, ट्रिग्नोमेट्री बाबा जी, ट्रिग्नोमेट्री, अब आएगा असली मजा जिंदगी का। चलो कोस थीटा ब्रैकेट में दिया है, cos theta sine theta minus sine theta cos theta plus sine theta multiplication with that matrix, no problem. तो Matrix के बाहर जो दिख रहा है ना कोस थीटा और साइन थीटा, इनको हम लोग अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। क्या आता है चेक करते हैं, चेक करते हैं, चलिए चलिए चलिए, कोस थीटा अंदर मल्टीप्लाई करवा दिया, बड़े आराम से करेंगे, cos into cos cos square हो जाएगा, ठीक है जी। यहाँ पे sine theta into cos theta हो जाएगा, next one minus sine theta into cos theta हो जाएगा, और यहाँ पे कोस स्क्वायर थीटा हो गया जी, आ प्लस करवा दिया। देखो दो स्टेप का आंसर यार, दो स्टेप का आंसर, सीईटी में ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, ये बिल्कुल प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है यार, राइट है जी। चलिए तो यहाँ पे होने वाला है sine square theta minus sine theta into cos theta, हाँ जी। चलिए next one sine theta into cos theta, ओए होए होए कृपा हो गई यार, यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा। चलिए जी ऐड कर रहे होंगे हम इनको, इनको ऐड करेंगे तो ऑब्वियस थिंग है मुझे यहाँ पे मिल रहा होगा cos square theta plus sine square theta. देखो मैं डिटेल में लिख रहा हूँ क्योंकि बहुत लोगों को कंसेप्ट नहीं आता, राइट। प्लस साइन थीटा, देखो इसका एडिशन ऑब्वियसली इसके साथ करूंगा, उस पर्टिकुलर ऑर्डर का है ना, ऑर्डर वन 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 का वन वन के साथ करेंगे, वन टू वन टू के साथ, वन थ्री वन थ्री के साथ, लाइक दिस, ठीक है। तो ऐड करवा देंगे तो माइनस प्लस ऑब्वियसली वो ज़ीरो हो जाएगा, इधर भी ज़ीरो हो जाएगा, और इधर मुझे मिल रहा होगा cos square theta plus sine square theta. Amazing amazing. तो यहाँ पे कोस स्क्वायर थीटा, हाँ बिल्कुल यहाँ पे वन जीरो जीरो वन मचा दिया शोर चारों ओर, क्योंकि मुझे ऑप्शन डी मिल चुका है। चलिए चलिए बिल्कुल कड़क कड़क ट्रिग्नोमेट्री वाला क्वेश्चन हम लोग ने सॉल्व कर दिया। थर्ड क्वेश्चन आ रहा है आपके स्क्रीन के ऊपर now. Yes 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 yes, अब आएगा असली मजा जिंदगी का। If a is equal to दे दिया है four minus one minus one k, such that a square minus six a plus seven i is equal to zero, find value of k। देखो ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, फर्क क्या है इसमें, बहुत लोग है ना कैलकुलेशन में मिस्टेक कर रहे होते हैं, ठीक है। कैलकुलेशन में बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं, हम लोग इसमें चेक करेंगे कैसे सॉल्व करना है। पहले दिया क्या है, a square minus six a plus seven i is equal to zero. हाँ जी, तो ए स्क्वायर मतलब क्या है, ऑब्वियस थिंग है, four minus one minus one k, यहाँ पे करवा दिया, ए इंटू ए मुझे करना होगा four minus one minus one k, ठीक है जी। तो ये ए स्क्वायर आ गया, माइनस सिक्स इंटू ए, ए मतलब क्या है four minus one minus one k करवा दिया, ठीक है ठीक है, plus seven i, i is nothing but one zero zero one, कड़क, और ये सब कुछ इज इक्वल टू जीरो उन्होंने दे दिया है। चलिए ए स्क्वायर निकालते हैं हम लोग, फोर, हाँ फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, मैंने कल के ही शॉर्टकट में शॉर्टकट वाला जो लेक्चर मैंने कर लिया था ना, उसी में आपको सिखा दिया था जनाब कि यार Matrix मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है। आप वो मेथड से जाते हो तो बहुत बेहतर है, नहीं जा रहे हो तो डायरेक्टली टू बाई टू का आप फटाफट कर ही सकते हो। फोर इंटू फोर सिक्सटीन होता है, minus one minus one plus one हो जाएगा, four minus one minus four minus k, next one minus four minus k, amazing, one plus k, कड़क यार कड़क। ये सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, twenty four minus six minus six six k, ठीक है जी। सेवन को भी अंदर ले लीजिए, सेवन जीरो जीरो सेवन। अच्छा, इनको ऐड करने के बाद you will get some equation over here, और वही इक्वेशन को हमें सोल्व करना होगा। चलो चलो जी चलो फटाफट से करेंगे। के वाला ही मुझे लेना पड़ेगा क्योंकि मुझे के का वैल्यू ढूंढना है और तो कुछ चाहिए नहीं मुझे, ठीक है। तो देखो के वाला इक्वेशन यहाँ पे नज़र आ रहा है, यहाँ पे नज़र आ रहा है, और इधर मतलब टू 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 पोजीशन पे भी नज़र आ रहा है। तो आप कोई भी एक इक्वेशन ले सकते हो, मैं इधर का लेता हूँ और उसी के अरेंजमेंट में मैं ये वाला भी कर लेता हूँ। तो माइनस फोर माइनस के, ये माइनस और इधर का पोजीशन है माइनस सिक्स और इधर का पोजीशन है ज़ीरो। तो चलिए करवा देते हैं। यहाँ पे माइनस सिक्स है, अच्छा वो गायब हो गया, जादू है वो, हाँ जी जादू है वो, गायब हो जाता है वो। चलिए माइनस माइनस प्लस हो गया जी, और ये is equal to zero. Check करियो, चेक करियो मुझे आंसर क्या आ रहा है बच्चों। माइनस के, ओए होए होए, माइनस के और सिक्स माइनस फोर टू आ रहा है जनाब, plus two which is equal to zero. तो के इज इक्वल टू मचा रहे हैं हम लोग टू। चेक करो, ओहो हो कृपा हो गई बाबा जी, के इज इक्वल टू टू हमें मिल चुका है। मचाइए शोर। तीसरा क्वेश्चन मजाक मजाक में बिल्कुल तोड़ फोड़ दिया है हम लोग ने। चलिए next question on your screen right now. देखिए if A is equal to दे दिया है then हाँ देखो क्वेश्चन दिखने में बहुत छोटा, लेकिन छोटा पैकेट बड़ा धमाका। कैसा है? छोटा पैकेट बड़ा धमाका। देखो सारे सारे ऑप्शंस जो आपको नजर आ रहे हैं ए से लेकर डी तक सारे ऑप्शंस, वो सारे ऑप्शंस में ए डैश कॉमन दिख रहा है आपको। What is A dash? A dash is nothing but transpose. Transpose, हाँ जो सोए हैं उनको खड़े करिए, मतलब जो रो है उनको कॉलम बनाइए या फिर कॉलम को रो बनाइए, दोनों में से एक कुछ तो करिए, राइट है जी। चलो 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 मचाते हैं। हाँ जी, तो ए दिया है तो ए डैश करवाते हैं पहले। हाँ जी, ए डैश करवाते हैं, उसका क्या करेंगे, ट्रांसपोज करेंगे, जो रो है उसको कॉलम बना देंगे। तो जीरो वन माइनस टू कर दिया, माइनस वन जीरो फाइव करवा दिया, टू माइनस फाइव जीरो करवा दिया, ओए होए होए ये करवा दिया मैंने तो। हाँ जी, अब देखिए ये जो भी नज़र आ रहा है, चेक करियो, अगर मैं इसमें से नेगेटिव साइन बाहर निकालता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा। हाँ जी, नेगेटिव साइन बाहर निकालता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, जीरो को नेगेटिव नहीं लिखने का, ऐसी गाउटीगिरी नहीं करोगे कोई लोग, राइट। तो ये जीरो करवा दिया, माइनस बाहर निकाला तो ये वन बनेगा, टू से माइनस बाहर निकाला तो माइनस टू बनेगा, साइन सब कुछ उल्टा पुल्टा, सब कुछ उल्टा पुल्टा।
माइनस वन से माइनस बाहर निकाला वन हो जाएगा, ज़ीरो, ये माइनस फाइव, ये माइनस टू, ये फाइव और ये ज़ीरो। चेक करियो, ये तो मेरा गिवन क्वेश्चन है, ये तो मेरा गिवन क्वेश्चन है जी, क्वेश्चन है। चेक करियो, चेक करियो, चेक करो, चेक करो, चेक करो। हाँ जी, हाँ जी, माइनस से बाहर निकाला जी, हाँ माइनस से बाहर निकाला तो ये माइनस बाहर निकाला, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ ये यहाँ पे, यहाँ पे गड़बड़ है, ये माइनस, ये प्लस होना चाहिए, ये बिल्कुल प्लस होना चाहिए और इधर माइनस दिखना चाहिए। अब आपका क्वेश्चन है यार, ये आपका क्वेश्चन है, तो ये माइनस ए हो गया, तो A dash is equal to minus A, option A बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। अमेजिंग, मजा आ रहा है। यो यो चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में सभी की तरफ से यो यो चाहिए अगर मजा आ रहा है तो। Come on everyone, in in your next question right now, cofactors of the elements of first column of, हाँ फर्स्ट कॉलम का कोफैक्टर्स पूछा है। आज तक आप क्या करते थे, पूरे Matrix का कोफैक्टर निकालते थे। देखो क्वेश्चन कैसे पूछते हैं, फर्स्ट कॉलम का कोफैक्टर निकालना है आपको। तो फर्स्ट कॉलम क्या है, ये है, राइट। तो इसका कोफैक्टर निकालना है, कैसे निकालते हैं जनाब, चलिए चलिए, ए वन वन, हाँ जी ए वन वन, ये पोजीशन है ना, ये पोजीशन है। चलिए तो क्या कर रहे होंगे हम, obviously which is equal to minus one raise to one plus one करेंगे। हाँ जी, ये तो फॉर्मूला आपको पता है, minus one raise to I plus J, हाँ वही वही वही, ठीक है। डिटर्मिनेंट करवाते हैं, चलो चलो फटाफट से, ये इसके साथ, ये इसके साथ, चलो चलो क्या होगा, minus three three minus nine हो जाएगा, यहाँ पे minus one minus five plus five हो जाएगा, और मिडल साइन, मिडल साइन ऑब्वियो है, माइनस रह जाएगी, तो माइनस ऑफ फाइव यहाँ पे मिल रहा होगा। चेक करो, चेक करो, ये पॉजिटिव बनेगा, यहाँ पे माइनस ऑफ फोर्टीन आएगा, माइनस ऑफ फोर्टीन आएगा, नो प्रॉब्लम। अभी कॉलम वाइज निकालना है ना, तो गाउटीगिरी मत करो, ए वन टू निकाल के टाइम बर्बाद मत करिए, ए टू वन निकालिए, क्योंकि आपको ये कॉलम का निकालना है जनाब, समझ रहे हो? हाँ बिल्कुल सही। चलिए तो ए टू वन करवा देता हूँ मैं, ए टू वन, तो यहाँ पे minus one raise to two plus one होगा। चेक करियो, इसका रो इसका कॉलम कर दिया, हटा दिया मैंने, और बचेगा क्या, बचेगा क्या उसका डिटर्मिनेंट। चलिए one into minus three minus three, हाँ जी, minus one into minus two, तो पॉजिटिव टू और बीच में वाला माइनस, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस फाइव, और ब्रैकेट के बाहर माइनस रहेगा क्योंकि minus one raise to two plus one है, तो ये बनेगा पॉजिटिव फाइव। ओए होए होए, चेक करियो, ए थ्री वन करियो अभी, तो minus one raise to three plus one, चलिए थ्री प्लस वन, तो इसका रो इसका कॉलम हटा दिया, माइनस फाइव प्लस हो जाएगा। अभी देखो minus two into three, minus two into three तो कितना बनेगा, माइनस सिक्स, और बीच में वाला माइनस पॉजिटिव सिक्स बन रहा होगा, तो ये ऑब्वियसली प्लस वन ही बनेगा। चेक करियो तो को फैक्टर कितना मिल रहा है, माइनस फोर्टीन, फाइव और वन, एब्सोल्युटली कड़क, ऑप्शन सी बिल्कुल सही। मचा देंगे शोर चारों ओर योयो के साथ। चलिए चलिए on your screen sixth question right now. हाँ बिल्कुल ये रहा, the matrix lambda minus one four minus three zero one minus one one two is invertible. Is invertible. What is invertible? जिसका determinant is not equal to zero, इसे कहते हैं इन्वर्टिबल Matrix. क्या कह रहा हूं मैं, जिसका determinant is not equated to zero is called as a invertible matrix. हाँ जी, तो चलिए एक काम कर रहे होंगे हम, वो इन्वर्टिबल है ऑलरेडी उन्होंने दिया है, तो मैं उस Matrix को डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख देता हूँ यहाँ पे। चलिए बिल्कुल छोटे बच्चों वाली हरकत होती है जनाब, which is not equated to zero. चलिए इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व कर रहे होंगे हम, लैम्बडा ये जीरो माइनस वन, चलिए माइनस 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 प्लस होगा क्योंकि मिडल साइन माइनस होती है, सभी को पता है बचपन से, राइट जी। चलिए तो माइनस सिक्स, हाँ जी, plus one plus four, next one minus three, और ये zero zero no problem which is not equal to zero. चलिए यहाँ पे होगा माइनस लैम्बडा, ये होगा माइनस फाइव, तो माइनस फाइव, ये माइनस कितना हो जाएगा जी, कितना हो जाएगा minus twelve, minus twelve which is not equated to zero. यार ये कितना सिंपल सवाल, सिंपल सवाल। चलिए सॉल्व करेंगे ऐसे सम जो मिटाएंगे हमारे सारे जिंदगी के गम। चलो चलो चलो, तो lambda is not equated to minus seventeen आ रहा होगा, which is option is B. <laughs> क्या बात है यार, मजाक मजाक में छठवां क्वेश्चन भी खत्म हो चुका है। चलिए on your next question right now, yes seventh one, if A is equal to दिया है, if A is equal to, देखो ये बड़ा मजेदार चीज है, A is equal to one minus one two three zero minus two one zero three, then adjoint of A gets multiplied with A. हाँ यहाँ पे क्या कर रहे होंगे हम, क्या कर रहे होंगे बताइए जरा, बताइए हमें क्या कर रहे होंगे। देखो एडजॉइंट निकालेंगे आप लोग, हाँ कोफैक्टर्स निकालो, उसका ट्रांसपोज करो, है ना, मतलब इतना बड़ा हो जाएगा अरे ये, उतना टाइम नहीं है मेरे पास, कुछ शॉर्टकट बताइए बाबा जी। कल के शॉर्टकट में एक और शॉर्टकट जोड़ दीजिए, ये कल मैंने जानबूझ के नहीं बताया क्योंकि आज मुझे इसका क्वेश्चन लेना था, राइट है जी। क्वेश्चन के सामने सामने करवा दूं तो बड़ा मजा आ जाएगा, राइट। तो चलिए शॉर्टकट दे रहे होंगे हम, adjoint of A gets multiplied with A, तो which is equal to determinant of A into I होता है। क्या बोला मैंने, determinant of A into I होता है। तो एक ही चीज आपको अभी फाइंड आउट करनी है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और वो तो आप जानते हो, वो तो आप जानते हो जी। चलिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकलवा देते हैं और डायरेक्टली इस शॉर्टकट में आप चेक करके देखो यार, हंड्रेड परसेंट चैलेंज है, चेक करके देखो आंसर बिल्कुल सही आना है आपको। करिए गाउटीगिरी, निकालिए को फैक्टर्स निकालिए, माइनस निकालिए, ट्रांसपोज करिए, एडजॉइंट निकालिए, फिर मल्टीप्लाई कीजिए गाउटी की तरह ए के साथ। इतना लंबा चौड़ा प्रोसीजर से अच्छा बाबा जी का मंत्र बिल्कुल अच्छा रहेगा। हाँ जी चलिए, तो one minus one two three zero minus two one zero three, कड़क यार कड़क। चलिए इसका डिटर्मिनेंट करवा रहे होंगे हम, तो वन यहाँ पे ज़ीरो होगा, प्लस वन होगा, चलिए three into three nine plus two plus two, okay ये तो बिल्कुल ज़ीरो होने वाला है। चलो अरे क्या बात है यार, क्या बात है, ये तो इलेवन हो गया जी, ये तो बिल्कुल इलेवन हो गया। और यहाँ पे मुझे चलो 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 एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है, into A which is equal to determinant of A into I होता है। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना मिला मुझे, इलेवन मिला। आई मतलब आइडेंटिटी Matrix करवा दो यार, मेरे पीछे छुप रहा है मुझे पता है, लेकिन टेंशन मत लो, आखिरकार मैं आपको सब यहाँ पे थोड़ा सा बाजू में हटके पूरा आंसर दिखाने वाला हूँ, टेंशन ना लो जी। बिल्कुल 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 एब्सोल्युटली कड़क मुझे जवाब मिल चुका है। ऑप्शन डी को लगे हाथों मार्क कर लो और पूरा का पूरा लिख दो यार अच्छे से। कम ऑन एवरीवन, एवरीवन पूरा लिख दो, शॉर्टकट कहीं नहीं मिलेगा, बाबा की दरबार में ही मिलने वाला है। लिख दिया? चलिए मचाते हैं, मचाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ on your screen right now. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तीन बार ये सीईटी में अलग अलग ईयर्स में ये पूछा गया है, तीन बार, ठीक है। क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं क्योंकि इसमें पढ़ने में ही बहुत लोग मिस्टेक कर देते हैं। If P is equal to one alpha three one three three two four four, ये तो ठीक है, is adjoint of three by three matrix, मतलब ये जो दिया है ये एडजॉइंट है, समझ रहे हो, ये एडजॉइंट है, ठीक है। And determinant of A is equal to four, then alpha is equal to क्या, अल्फा इज इक्वल टू क्या, ये पूछा है उन्होंने, ठीक है ठीक है। एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, देखिए P है ना, तो P मतलब क्या है, एडजॉइंट ऑफ A है, ठीक है। P मतलब उन्होंने दिया है which is adjoint of A। अब मुझे बताइए कि यार यहाँ पे उन्होंने एक डिटर्मिनेंट का वैल्यू दे दिया है, एक डिटर्मिनेंट का वैल्यू दे दिया है, तो एक काम करते हैं, taking determinant on both the sides, है ना, यहाँ पे दोनों साइड पे हम लोग डिटर्मिनेंट ले रहे होंगे। ले लिया मैंने, मचा दिया मैंने, ओके, डिटर्मिनेंट ले लिया। अब बताइए determinant of adjoint of A, ये तो बिल्कुल एडजॉइंट है ना यार, तो इसका डिटर्मिनेंट ले सकता हूं मैं और इस जगह पे वैल्यू पुट कर सकता हूं, ठीक है। तो मैं काम करता हूं, determinant of adjoint of A.
यहाँ पे लिख देता हूँ। तो one alpha three one three three two four four करवा दिया। हाँ जी बिल्कुल। चलो इसकी वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो कितना आ रहा है, वन, हाँ चलो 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 वन, और यहाँ पे मिल रहा होगा मुझे four three twelve, four three twelve बिल्कुल ज़ीरो आ रहा है यार ये तो, ठीक है। Minus alpha, minus alpha check करियो, फोर माइनस सिक्स आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट वन प्लस थ्री यहाँ पे आ रहा है, फोर माइनस सिक्स। चलो चलो चलो, तो इसका आंसर कितना आ रहा है, टू अल्फा माइनस सिक्स आ रहा है। कितना आ रहा है, टू अल्फा माइनस सिक्स आ रहा है। ओके, कल मैंने एक शॉर्टकट आपको बताया था, do you remember that, do you remember that? देखो एक ही स्टेप का आंसर यहाँ पे अभी अटका पड़ा है, ठीक है जी, एक ही स्टेप का आंसर अटका पड़ा है। क्या आंसर है चेक करो, थोड़ा ध्यान देना। Determinant of adjoint of A which is equal to determinant of A raise to n minus one, raise to n minus one. इसका मतलब क्या है, n is order of a matrix, n is order of a matrix. तो ये जो Matrix दिया है इसका ऑर्डर कितना है, थ्री है। कितना है, थ्री है जनाब, थ्री है, राइट है जी। ओ हो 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 मचा दिया। तो डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट मुझे मिल चुका है two alpha minus six which is equal to, देखो डिटर्मिनेंट ऑफ ए मुझे दिया गया है क्वेश्चन में ही फोर, और ऑर्डर तो आपको पता है थ्री माइनस वन, तो ये थ्री माइनस वन करवा देता हूँ। तो यहाँ पे चेक करिए कितना आ रहा है मुझे, obviously two alpha minus six which is equal to sixteen आएगा, क्योंकि फोर का स्क्वायर ना, ओए होए होए। तो अल्फ़ा की वैल्यू आ गई मुझे पाँच, बिल्कुल हाँ अल्फ़ा की वैल्यू मुझे आ रही आ रही है, ये सिक्स उधर गया, बिल्कुल इलेवन, इलेवन, हाँ बिल्कुल लिख लो, लिख लो पूरा अच्छे से लिख लो। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब। ऐसे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन लास्ट में बिल्कुल रखा है, क्योंकि जो एंड तक पढ़ता है, जो एंड तक वीडियो स्किप करके देखेगा उसी का फायदा होने वाला है। चलिए आगे बढ़ रहे होंगे हम लास्ट क्वेश्चन के साथ on your screen right now. चलो यार ये भी बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, जे डबल ई 2014 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, 14 का, थोड़ा पुराना है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान दो। क्या दिया गया है, A square minus A plus I which is equal to zero, और ए इनवर्स हमें फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है, ए इनवर्स का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। ओके ओके नो प्रॉब्लम। तो देखो यार इसको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देते तो क्या मिलेगा, A square minus A plus I, और यहाँ पे होगा ज़ीरो, ए इनवर्स इंटू ज़ीरो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, वो तो वैसे भी अपना ज़ीरो ही बनने वाला है, राइट है जी। चलो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो A inverse into A square A बनेगा, हाँ जी, minus A inverse into A I बनेगा, आइडेंटिटी Matrix बनेगा, और यहाँ पे ए इनवर्स बनेगा which is equal to zero. Absolutely कड़क, बात खत्म यार, बात खत्म। आ गया है मुझे answer, A inverse is equal to I minus A. Check करियो अपने ऑप्शन में कहीं तो भी ये दिख रहा है क्या, एब्सोल्युटली बी ऑप्शन सही है। यार ऐसे ही क्वेश्चंस बिल्कुल सीईटी में आ, आते हैं और आ सकते हैं। आप बिल्कुल अपना WhatsApp group and Telegram channel join कीजिए, it's absolutely free of cost, क्योंकि वहाँ पे हम लोग दिन ब दिन दिन ब दिन क्वेश्चन बैंक डालते रहते हैं जो सीईटी के लिए और बोर्ड्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया है। और वीडियो कैसा लगा बिल्कुल हमें कमेंट करके बताइए, और लाइक ठोकना बिल्कुल भूलने का नहीं, लाइक ठोकना बिल्कुल भूलने का नहीं, राइट। तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में डेरिवेटिव्स के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.